दोस्तों, ड्रग्स के मामले में शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान का नाम आने के बाद बॉलीवुड में तहलका मच गया है और हर तरफ मीडिया में शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान की न्यूज़ चल रही है। वहीं दोस्तों, बॉलीवुड के बड़े बड़े सेलिब्रिटी भी अब आर्यन खान के इस मामले पर अपना अपना रिएक्शन दे रहे हैं और वो लोग शाहरुख खान का सपोर्ट भी कर रहे हैं। हाल ही में सुनील शेट्टी ने भी शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान का सपोर्ट किया था और ऋतिक रोशन ने भी कल ही एक पोस्ट करके आर्यन खान को मोटिवेट किया था। अब हाल ही में दोस्तों बॉलीवुड के खिलाड़ी कहे जाने वाले यानी कि Akshay Kumar सर से भी आर्यन खान के ऊपर रिएक्शन मांगा गया और उनसे पूछा गया कि आप इस मामले में क्या कहना चाहते हो, तो Akshay Kumar सर ने क्या कहा, चलिए मैं आप लोगों को बताता हूँ। Akshay Kumar ने कहा कि पहली बात तो ये कि मैं उस क्रूज पर था नहीं और मैं ना ही आर्यन खान के साथ था, तो वहाँ पर क्या हुआ मुझे इसके बारे में कोई भी जानकारी नहीं है। और दूसरी बात कि एनसीबी ने आर्यन खान को अरेस्ट किया है और इसकी जांच पड़ताल चल रही है और आर्यन खान दोषी है या नहीं ये कुछ ही दिनों में पता चल जाएगा। और Akshay Kumar सर ने आगे ये कहा कि अगर इस मामले में आर्यन खान गुनहगार हैं और उनके ऊपर कोई गुनाह साबित हो जाता है तो ज़रूर उनको सज़ा मिलनी चाहिए, लेकिन अगर उनके ऊपर कोई गुनाह साबित नहीं होता है तो उनके ऊपर गुनहगार का टैग लगाना या फिर उनको ज़बरदस्ती गुनहगार कहना ये गलत है। आप लोग इस तरह की चीज़ों को मीडिया में ज़्यादा हाईलाइट ना करें, जो भी सच होगा आप सभी के सामने आ जाएगा और मैं इसके ऊपर ज़्यादा कुछ बोलना नहीं चाहता हूँ। तो ये था दोस्तों रिएक्शन Akshay Kumar का आर्यन खान को लेकर के। वैसे दोस्तों आप लोग को क्या लगता है, क्या Akshay Kumar ने सही कहा या गलत कहा? आप लोग इसके बारे में आप लोग की राय, आप लोग के ओपिनियन हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और ऐसे और वीडियोस के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को जरूर दबाएं।